Hi guys, welcome to my YouTube channel. अब ठंडी की मौसम आ गई है और ठंडी के मौसम में मेथी बाज़ार में मिलने लगी है, लेकिन मेथी कोई, हर कोई खाना पसंद नहीं करता है क्योंकि उसमें कड़वापन आता है। लेकिन आज मैं उसका रेसिपी ऐसे बनाऊंगी तो बड़े तो बड़े बच्चे भी खाने के लिए पसंद करेंगे। तो आज हम बनाते हैं मेथी की बड़े, तो हरी मेथी की बड़े। तो मैंने ले ली हूँ बाज़ार से 300 ग्राम हरी मेथी और उसको अच्छी तरह से साफ़ करके धो के ले ली हूँ और उसको एक चॉप बोर्ड लेके उसमें छोटे छोटे टुकड़े में कट करेंगे। और मेथी इतना सेहत के लिए अच्छी रहती है, पूछो मत। तो अभी मैंने एक चॉप बोर्ड में लेके ऐसे हाथ में मुट्ठी करके सारे इकट्ठा करके कटते जाओ तो कट जाता है। तो ऐसे मैंने सारे को गुच्छा करके लेके दो तीन बारी में घुमा घुमा के उसको छोटे छोटे टुकड़े में कट कर दी हूँ, क्योंकि मेथी को थोड़ा छोटे छोटे टुकड़े करके बड़े बनाओ तो और भी अच्छी रहती है। और मेथी सर्दी के मौसम में खाओ तो सेहत के लिए अच्छी रहती है। और अभी मैंने एक बाउल में ले ली हूँ सारे कटे हुए मेथी की भाजी को, और उसके लिए मैंने एक बड़ी सी प्याज ले ली हूँ छिलके, उसको भी थोड़ी लंबी लंबी साइज़ में उसको कट करके लेंगी। और आप अगर प्याज लहसुन नहीं खाते हो तो उसको स्किप कर सकते हो, लेकिन प्याज को ऐसे पतले पतले करके लंबी लंबी स्लाइस में काट के और उसको छोटे छोटे टुकड़े में कर दूंगी, क्योंकि लंबे लंबे स्लाइस में तो कट कर दी हूँ, लेकिन इसमें हाथ में डाल के खोल दूँगी तो सब सिंगल सिंगल हो जाएगी पीस पीस, तो उसके अंदर ऐड कर देंगे। और उसके बाद मैंने लहसुन की सात आठ कलियाँ छील के रखी हूँ और अदरक एक इंच का रखी हूँ। और दूसरी प्रोसेस मैंने पोहे ले ली हूँ या चिवड़ा बोलते हो, उसको धो के एक चम्मच पोहे ले ली हूँ, धो के इसको निकाल के रखेंगे। पोहे के जगह आप उसमें आलू भी ले सकते हो उबले हुए, और उसको अभी छान के धो के छान के रख देते दो मिनट के लिए, वो अपने आप फूल जाएगी सारे पोहे। और दो तीन हरी मिर्ची मैंने ले ली हूँ छोटे छोटे टुकड़े में कट करके, और एक इंच की अदरक ले ली हूँ कट करके।
और एक चॉपर ले ली हूँ, क्योंकि इसको चॉपर में बनाएँगे तो थोड़ा दरदरा होके रहेगा। अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची और पोहे और इसमें डाल दी मैंने आधी चम्मच जीरा। अगर आप मिक्स जार में बनाते हो, मिक्सर ग्राइंडर में, थोड़ा रुक रुक के उसको मिक्स चलाए, इसे दरदरा जैसे बने, पूरा प्योर ना बनाए। तो अभी ये दरदरा बन गया है, मैंने चॉपर में बनाई तो दरदरा बन गया सब। तो उसको निकाल के और भाजी के बाउल में इसको भी ऐड करेंगे। जहाँ मेथी की भाजी और प्याज रखा है उसी बाउल में इस मिक्स कर को उसके अंदर ऐड कर दूँगी। उसके बाद इसी में सारे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने आधी चम्मच हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर एक चम्मच, आप जितना तीखा खाते उसके हिसाब से ले सकते हैं, एक चम्मच नमक और एक चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल तो ज़रूरी है क्योंकि उसमें प्रोटीन ज़्यादा रहता है, खाओ तो टेस्टी भी और दिखने के लिए भी अच्छी लगती है। और मैंने बेसन ले ली हूँ दो चम्मच, और आपकी साग जितनी होगी मेथी की उसके हिसाब से आप बेसन ले सकते हो, क्योंकि नमक डालने के बाद मेथी में पानी छूटता है। इसके लिए मैंने और एक चम्मच बेसन ले ली हूँ, क्योंकि ज़्यादा पानी पानी हो जाए तो बनेगी नहीं। तो बेसन लेके उसका लोट बन डो बना के मैंने रख दी और हाथ में तेल लेके उसको ऐसे छोटे छोटे, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा छोटा कटलेट बना के रखेंगे प्लेट में। और गैस में कढ़ाई चढ़ा देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसको डीप फ्राई करेंगे। और आप चाहो तो तवे में भी थोड़ा थोड़ा तेल डाल के सेलो फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन ये डीप फ्राई करने से ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, क्योंकि अंदर तक भी अच्छी तरह फ्राई होती है और उसका कड़वापन भी जाती है और बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगती है। बड़े तो क्या बच्चे भी उसको खाने के लिए बहुत पसंद करेंगे और बहुत ही सचमुच टेस्टी और यम्मी है। एक बार आप भी ऐसे ट्राई करके ज़रूर बताना। और ये देखो कितना सुंदर लाल लाल होके तल गया है। लो टू मीडियम फ्लेम में ही उसको तलना है। दस मिनट तक थोड़ा धीरे धीरे करके तलना है। अभी ये मेरी बन के रेडी हो गया और इसको निकाल देते हैं और उसको अभी सर्व करेंगे। तो आप चाहे तो केचप के संग या मियोनी के संग या हरी चटनी के संग या चाय के संग कैसे चाहो वैसे ही खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी है। सर्दी के मौसम में मेथी ज़रूर बनाकर खाए, चाहे किसी टाइप का भी हो, सेहत के लिए अच्छी रहती है क्योंकि मेथी गर्मी रहती है। और देखो बहुत टाइम से बना लिया फिर भी उसका कड़क कड़क आवाज़ आ रहा है, कितना क्रिस्पी बना है।
और अभी चटनी के संग ये खाएँगे। मेरे रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.